211 अखिल और आरती की बहस। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। मुझे नहीं पता कि मन्नत पार्टी में आएगी या नहीं। मेरा दिल कह रहा है कि मन्नत पार्टी में आएगी और आज रात मैं मन्नत से अपने सवालों के जवाब जरूर लूंगा कि आखिर मुझ में ऐसी क्या कमी थी जो मन्नत मुझे बिना बताए छोड़कर चली गई। क्यों जाने से पहले उसने एक बार मुझसे बात करनी जरूरी नहीं समझी? क्यों जाने से पहले उसने मुझे नहीं बताया? आखिर क्या वजह थी जो मन्नत मुझे बिना बताए ही चली? संजना और विवेक भी अपने मन में कहते हैं, मन्नत का इंतजार तो हमें भी बेसब्री से है। अब आगे, दिल्ली के सबसे ग्रैंड होटल में रिसेप्शन पार्टी रखी गई थी और उसमें बड़े से बड़े बिजनेसमैन को बुलाया गया था जो शादी में भी नहीं आए थे। उन्हें रिसेप्शन पार्टी में बुलाया गया था। पूरे होटल को बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था। सभी मेहमानों के लिए और बिजनेसमैन के लिए बहुत ही अच्छे से अरेंजमेंट किए गए थे। रिलेटिव्स को अलग रखा गया था और बिजनेसमैन से रिलेटेड अपने बिजनेस पार्टनर को मिस्टर बंसल ने अलग अरेंजमेंट करवाए थे। पार्टी का थीम ब्लैक एंड रेड, इसीलिए सभी लड़कों ने ब्लैक कलर के थ्री पीस सूट पहन रखे थे और उनके अंदर रेड शर्ट पहनी हुई थी। और लड़कियों ने भी ब्लैक एंड रेड कॉम्बिनेशन से साड़ी या फिर गाउन पहन रखा था। मोक्ष, ऋषभ, विवेक तीनों ने ही ब्लैक कलर का थ्री पीस सूट पहना हुआ था। संजना और अंजलि ने रेड कलर का गाउन पहना था और ब्लैक कलर की थ्री पीस सूट में बॉक्स बहुत ही हैंडसम लग रहा था। पार्टी में आई सभी लड़कियों का ध्यान मोक्ष पर ही था। लड़कियां किसी न किसी बहाने से मोक्ष से बात करने की या फिर उसके करीब आने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मोक्ष सभी को इग्नोर करते हुए सिर्फ दरवाजे की तरफ देख रहा था, बल्कि मोक्ष के साथ बाकी सभी लोगों की नज़र या तो अपनी घड़ी पर जा रही थी या फिर दरवाजे पर, क्योंकि सभी को ही मन्नत के आने का बेसब्री से इंतजार था। सभी लोग पार्टी को एंजॉय कर रहे थे कि तभी फिर से पार्टी में हलचल मच जाती है। ऋषभ, विवेक, संजना और मोक्ष चारों का ही ध्यान अब दरवाजे की तरफ ज्यादा है, क्योंकि उन्हें हलचल से यही उम्मीद थी कि शायद बिजनेस टाइकून प्रेम सिंघानिया आ चुका है, यानी कि मन्नत भी आए होगी। मोक्ष और ऋषभ की आंखों में तो मन्नत को लेकर बहुत सारे सवाल थे, लेकिन दो लोग ऐसे भी थे जिनकी आंखों में मन्नत को लेकर कुछ और ही चल रहा था, और वो दोनों कोई और नहीं विवेक और संजना थे। विवेक और संजना मन्नत से किसी और वजह से ही मिलना चाहते थे। प्रेम के बॉडीगार्ड सभी रिपोर्टर्स को साइड में हटा देते हैं और तभी प्रेम सिंघानिया और मन्नत बड़े ही शान के साथ अंदर आते हैं, जहां अभी तक सभी लड़कियों का ध्यान मोक्ष पर था और सारी लड़कियां मोक्ष से अपनी नजरें हटा नहीं पा रही थी। आप सभी लड़कियों का ध्यान प्रेम पर था और सभी लड़कियां प्रेम को अपनी लस्ट भरी नजरों से देख रही थी, और दूसरी तरफ सभी लड़कों का ध्यान मन्नत की खूबसूरती पर था। रेड कलर की साड़ी में मन्नत बहुत ही खूबसूरत लग रही थी और मन्नत की साड़ी में से झांकती हुई उसकी पतली सी कमर पर बंधा गोल्डन चैन का पतला सा कमरबंद उससे और भी ज़्यादा सेक्सी लुक दे रहा था। इस वक्त कोई भी आदमी मन्नत की खूबसूरती से अपनी नज़र नहीं हटा पा रहा था।
चाहे वो बच्चा हो या जवान या फिर कोई बूढ़ा आदमी। और जैसे ही प्रेम सबकी नज़रें मन्नत पर महसूस करता है तो प्रेम की नज़रें सर्द हो जाते हैं और प्रेम एक हाथ मन्नत की कमर में डालकर उसे खुद के करीब कर लेता है। प्रेम का इस तरह से मन्नत को अपने करीब कर लेना मन्नत को अजीब लगता है और मन्नत सबके सामने बहुत ही ज़्यादा ऑकवर्ड फील करने लगती है। लेकिन प्रेम तो प्रेम था, उसे कहाँ इन सब चीज़ों से कोई फ़र्क पड़ता था। लेकिन मोक्ष जो कि दूर से ही मन्नत और प्रेम को देख रहा था, प्रेम का इस तरह से मन्नत की कमर में हाथ डालकर उसे अपने करीब खींचना मोक्ष के दिल को जला रहा था। और बेबसी कुछ ऐसी थी कि मोक्ष कुछ कर भी नहीं सकता। दूसरी तरफ अरोड़ा मेंशन, आरती किचन में अपने लिए व्हाइट सॉस पास्ता बना रही थी। आरती ने इस वक्त ब्लू कलर की साड़ी पहनी थी और साड़ी के पल्लू को समेटकर अपनी कमर पर टक किया हुआ था, इसीलिए आरती की गोरी कमर साफ दिखाई दे रही थी। लेकिन इस वक्त आरती की कमर पतली बिल्कुल नहीं थी, क्योंकि इस वक्त आरती अपने पेट में दो दो बच्चे करी कर रही थी। लेकिन प्रेगनेंसी की वजह से आजकल आरती के चेहरे पर निखार आ रहा था, जिससे आरती चमक रही थी और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। लेकिन आजकल आरती को नई नई चीज़ खाने की क्रेविंग कुछ ज़्यादा ही होती थी, इसीलिए आज आरती का मन वाइट सॉस पास्ता खाने का कर रहा था। लेकिन आरती अपने हाथों से ही वाइट सॉस पास्ता बनाना चाहती थी, इसीलिए आरती ने सारे सर्वेट को एक तरफ हटा दिया था और खुद किचन में वाइट सॉस पास्ता बना रही थी। और सारे सर्वेट अपनी डरी सहमी नज़रों से अपनी लेडी बॉस को देख रहे थे। उन्हें डर लग रहा था कि अगर उनके बॉस आ गए और उन्होंने बॉस ने अपनी वाइफ को इस तरह से किचन में काम करते हुए देख लिया तो आज उन सभी की नौकरी तो जाएगी ही जाएगी और उसके अलावा भी न जाने उन सबको क्या क्या झेलना पड़ेगा। और थोड़ी ही देर में जिसका सभी को डर था वही होता है। अखिल अपनी ताई को लूज करते हुए घर के अंदर आ रहा था। अखिल बिना किसी पर ध्यान दिए सीधा अपने कमरे की तरफ जा ही रहा था कि तभी अखिल की नज़र लाइन लगाकर किचन के बाहर खड़े सर्वेट पर जाती है, जिन्हें देखकर अखिल को थोड़ा अजीब लगता है और अपने कदम किचन की तरफ बढ़ा देता है। सभी सर्वेट सर झुकाकर खड़े थे और जब उन्हें महसूस होता है कि अखिल उनके पास ही आ रहा है तो सभी सर्वेट और भी ज़्यादा डर जाते हैं। अखिल जब किचन के अंदर देखता है तो उसकी प्यारी वाइफ खाना बनाने में बिजी थी, जिसे देखकर अखिल के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। अखिल अपनी उंगलियों के इशारे से सभी सर्वेट को वहां से जाने के लिए कह देता है और सभी सर्वेट सर झुकाकर वहां से चले जाते हैं। अब अखिल दरवाजे पर टेक लगाकर खड़ा था। उसने अपने दोनों हाथों को अपने सीने पर फोल्ड कर रखा था और दरवाजे से ही अपनी प्यारी बीवी को निहार रहा था।
आरती अपना सामान लेने के लिए स्लिप के ऊपर रखें डिब्बे को उतरने लगते हैं, लेकिन वहां तक आरती का हाथ ही नहीं जा रहा था। आरती अपने पंजों पर खड़े होकर डिब्बा उतरने की कोशिश कर रही थी, लेकिन फिर भी उसका हाथ नहीं जा रहा था। और तभी एक हाथ आगे बढ़ता है और उसे डब्बे को उतार कर आरती के हाथ में दे देता है और आरती मुस्कुरा कर सामने देखती है तो सामने अखिल खड़ा था, जिसे देखकर आरती का मुंह बन जाता है। आरती अखिल को इग्नोर करके वापस से अपना खाना बनाने लग जाती है और अखिल किचन में ही खड़े होकर आरती को देखने लगता है, जिससे आरती इरिटेट होकर अखिल से कहती है, आप मुझे ऐसी घूर घूर कर क्यों देख रहे हैं जैसे पहले कभी आपने मुझे ना देखा हो। अखिला देखा तो बहुत है बीवी, लेकिन किचन में खाना बनाते हुए तुम्हें पहली बार देख रहा हूँ। आरती, क्योंकि मेरे बच्चों का मन है आज वाइट सॉस पास्ता खाने का, तो इसीलिए मैं अपने बच्चों के लिए खाना बना रही हूँ। अखिला, बीवी तुम बच्चों के बारे में कितना सोचती हो, थोड़ा उन बच्चों के बाप के बारे में भी सोच लिया करो। अखिल की बात पर आरती तंज भरे लहजे में कहती है, क्यों, क्या आपने मेरी जिंदगी बर्बाद करने से पहले मेरे बारे में सोचा था? आपको तो कभी फर्क नहीं पड़ा। मेरी फीलिंग से, मेरी खुशियों से मैं क्या चाहती हूँ, आपने तो कभी उस बारे में नहीं सोचा। तो फिर मैं ही क्यों आपके बारे में सोचूं जब आप मेरे बारे में नहीं सोचते। आरती की बात पर अखिल को गुस्सा आ जाता है और अखिल आरती की बाजू को पकड़कर आरती को अपने करीब खींच लेता है और फिर आरती की आंखों में आंखें डालकर गुस्से से कहता है, आखिर कब तक तुम मुझे इसी तरह से सजा देती रहोगी? आखिर ऐसी भी क्या गलती करती मैं कि तुम दो प्यार के बोल नहीं बोल सकती मेरे से? तीन साल पाँच महीने हो चुके हैं हमारी शादी को, क्या तुम्हें याद है इन तीन साल पाँच महीने में कभी तुमने सीधे मुंह मुझसे बात भी करी है? आखिर किस गलती की सजा दे रही हो मुझे? तुम्हारा बीवी हो मेरी, प्यार करता हूँ तुमसे, जो कुछ भी करता हूँ तुम्हारे लिए करता हूँ, हमारे लिए करता हूँ, हमारे बच्चों के लिए करता हूँ। आरती गुस्से से अखिल से अपनी बाजू को छुड़ाते हुए कहती है, ऐसा आपको लगता है मिस्टर अखिल अरोड़ा कि आप जो कुछ करते हो हमारे लिए करते हो, लेकिन ये सच नहीं है। सच ये है कि आप जो कुछ भी करते हो अपने लिए करते हो, आपको जो पसंद आता है आपको वो हासिल करना होता है, फिर वो चाहे चीज़ हो या फिर इंसान, जैसे आपने मुझे ज़बरदस्ती हासिल किया है। और अब अखिल का गुस्सा भी अपनी चरम सीमा पर पहुंच जाता है। अखिल गुस्से में आरती के जबड़े को पकड़ते हुए गुस्से से कहता है, हाँ, मैं ऐसा ही हूँ, जो चीज़ मुझे पसंद आ जाती है मैं उसे हासिल कर कर रहता हूँ, चाहे वो कोई चीज़ हो या फिर इंसान। और तुम तो मेरी मोहब्बत हो, तो तुम्हें क्या लगा मैं अपनी मोहब्बत को ऐसे ही हाथ से जाने दूंगा? कभी नहीं, मैं उनमें से नहीं हूँ बीवी जो अपनी मोहब्बत की खुशी के लिए अपनी मोहब्बत को खुद से दूर जाने देते हैं। मैं अपने इश्क पर कुर्बान हो सकता हूँ, लेकिन कुर्बानी नहीं दे सकता। तुम मेरी हो और मेरी ही रहोगी। जितनी जल्दी इस बात को अपने दिमाग में बैठा लगी उतना ही अच्छा होगा। इतना बोलकर अखिल आरती के जबड़े को छोड़ देता है और आरती के सर के पीछे हाथ रख लेता है और दूसरा हाथ अखिल का आरती की कमर पर होता है, जिससे अखिल आरती अपने करीब कर लेता है और अपने होंठ आरती के होठों पर रख देता है और अखिल आरती के होठों को फोर्सफुली किस करने लगता है। अखिल आरती के होठों पर अपना गुस्सा उतर रहा था। अखिल आरती के निचले होठों को अपने होठों के बीच में दबाकर उसे बहुत ही वाइडली तरीके से स्मूच कर रहा था, जिससे आरती को दर्द हो रहा था। आरती अखिल के सीने पर हाथ रखकर उसे खुद से दूर करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अखिल एक इंच भी आरती से दूर नहीं हो रहा था और आरती के अंदर इतनी ताकत नहीं बची थी कि अखिल से लड़ सके, इसीलिए आरती शांत हो जाती है और अखिल को अखिल की मर्जी करने देती है। और धीरे धीरे अखिल का गुस्सा भी शांत हो जाता है और अखिल की फोर्सफुली किस अब डीप और पैशनेट किस में बदल जाती है। और जब अखिल का गुस्सा शांत होता है तो अखिल को महसूस होता है कि आरती ठीक से सांस नहीं ले पा रही, इसीलिए आखिर धीरे से आरती के होठों से दूर हो जाता है। अखिल एक नज़र जी भर कर आरती के चेहरे को देखा है। आरती का चेहरा किस करने की वजह से लाल हो गया था और उसकी आंखों में भी हल्की नमी आ गई थी। 212 मन्नत और मोक्ष आए एक दूसरे के करीब। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। अखिल की फोर्सफुली किस अब डीप और पैशनेट किस में बदल जाती है। और जब अखिल का गुस्सा शांत होता है तो अखिल को महसूस होता है कि आरती ठीक से सांस नहीं ले पा रही, इसीलिए आखिर धीरे से आरती के होठों से दूर हो जाता है। अखिल एक नज़र जी भर कर आरती के चेहरे को देखा है। आरती का चेहरा किस करने की वजह से लाल हो गया था और उसकी आंखों में भी हल्की नमी आ गई थी। अब आगे आरती की भीगी पलकें और अखिल के किस करने की वजह से आरती के होंठ सुर्ख लाल हो गए थे, जिसमें आरती और भी ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। आरती का रूप देखकर अखिल का गला सूखने लगता है, उसके जिसमें गर्मी बढ़ने लगती है, इसीलिए अखिल जल्दी से अपनी नज़रें घूम लेता है क्योंकि आरती प्रेग्नेंट थी और इस हालत में अखिल आरती के साथ कुछ नहीं कर सकता था। अखिल बिना आरती से कुछ कहे वहां से चला जाता है। आरती गुस्से में स्लिप पर रखा सारा सामान नीचे जमीन पर फेंक देती है। आरती गुस्से में अपने होठों को अपनी हथेली से रगड़ते हुए किचन से बाहर आ जाती है और टेरेस की तरफ चली जाती है।
दूसरी तरफ पार्टी में हाल में एक तरफ एक बड़ा सा स्टेज लगाया गया था जहां पर विस्मयादिबोधक चिन्ह सभी लोग पार्टी एंजॉय कर रहे थे और एक दूसरे से बातें करने में बिजी थी कि तभी एक स्पॉटलाइट सीडीओ की तरफ आकर रुकती है और पूरे हॉल में अंधेरा हो जाता है और तभी सामने से अंजलि और अंजलि के हस्बैंड सीडीओ से नीचे उतारते हुए आते हैं। अंजलि ने बेबी पिंक कलर का बहुत ही प्यारा प्रिंसेस गाउन पहना हुआ था और अंजलि के हस्बैंड ने व्हाइट कलर का श्री पीस सूट पहना था। दोनों की ही जोड़ी बहुत अच्छी लग रही थी। दोनों बहुत ही प्यारी लग रहे थे। सभी लोग इस वक्त अंजलि और अंजलि के साथ आ रहे हैं, उसके हस्बैंड को देख रहे थे। मन्नत भी अपने चेहरे पर मुस्कान ले अंजलि और अंजलि के हस्बैंड को देख रही थी। हाल में एक चार मंजिल का बड़ा सा केक लाया जाता है। अंजलि और अंजलि के हस्बैंड केक के सामने आ गए थे और पार्टी में आए बाकी के मेहमान भी सभी अंजलि के पास आ गए थे। मन्नत अंजलि से दूरी बनाकर खड़ी थी। मन्नत अपने किसी भी दोस्त के पास नहीं जा रही थी। विवेक, मोक्ष, ऋषभ, संजना सभी से दूरी बनाकर खड़ी थी। प्रेम ने मन्नत का हाथ पकड़ रखा था और मन्नत को अपने आप से दूर नहीं जाने दे रहा था क्योंकि पूरी पार्टी हॉल में सभी की नज़रें मन्नत पर ही थी और किसी न किसी बहाने से मन्नत से बात करने की कोशिश कर रहे थे, किसी को भी नहीं आने दे रहा था। लेकिन प्रेम किसी को भी मन्नत के करीब नहीं आने दे रहा था। मोक्ष, विवेक, संजना तभी अंजलि भी अपने सभी दोस्तों के पास आती है और उनसे कहती है, तुम में से किसी ने मन्नत से बात करी? संजना जिसका पूरा ध्यान प्रेम पर था, वो प्रेम को देखते हुए ही हल्का गुस्से में कहती है, बात तो हम मन्नत तब करेंगे ना जब उसका पति उसे एक मिनट के लिए भी छोड़े। जब से आया है तब से हाथ पकड़कर घूम रहा है, एक सेकंड के लिए भी मन्नत से दूर नहीं हो रहा। मोक्ष जो ड्रिंक पर ड्रिंक किए जा रहा था, अंजलि मोक्ष को देखते हुए गुस्से में रहती है। तुम क्या कर रहे हो मोक्ष? शराब किसी मसले का हल नहीं होता। तुम मन्नत को पिछले छह सालों से ढूंढ रहे हो और आज मन्नत तुम्हारे सामने है तो तुम कुछ नहीं बोल रहे। अब किस बात का इंतजार कर रहे हो तुम लोग? हमें मन्नत से डायरेक्टली जाकर बात करनी होगी, तभी तो हम उससे कुछ बात कर पाएंगे, वरना मन्नत फिर हमारी आंखों के सामने से चली जाएगी और तुम लोग बस खड़े खड़े देखते रह जाओगे। अंजलि देखी है कि सभी लोग उसे ही देख रहे हैं लेकिन कुछ रिएक्ट नहीं कर रहे तो अंजलि गुस्से में झलाते हुए कहती है, क्या मुझे क्या देख रहे हो? ठीक है, तुमसे बात नहीं हो पा रही तो मैं खुद ही जाती हूँ मन्नत के पास और खुद ही उससे बात करती हूँ। तुम लोग बस खड़े खड़े तमाशा देखते रहो, तुम लोगों से कुछ नहीं होने वाला। और मोक्ष, मुझे तुमसे तो ऐसी उम्मीद बिल्कुल नहीं थी। अंजलि जाने के लिए पीछे मुड़ती है कि तभी अंजलि को कुछ टूटने की आवाज़ आती है। अंजलि पीछे मुड़कर देखती है तो मोक्ष ने अपने हाथ में कांच के गिलास को तोड़ लिया था।
और मोक्ष के हाथ से खून बह रहा था। अंजलि मोक्ष के पास आने को होती है, लेकिन तभी मोक्ष अंजलि को साइड हटाते हुए वहां से चला जाता है। मोक्ष म्यूजिक ग्रुप के पास आता है और एक आदमी के हाथ से उसका गिटार ले लेता है। प्रेम अपनी कुछ बिजनेस पार्टनर्स के साथ में बात कर रहा था और मन्नत कुछ दूरी पर कुछ औरतों के साथ बातें कर रही थी कि तभी प्रेम को किसी का कॉल आता है और प्रेम कॉल अटेंड करने के लिए होले से बाहर चला जाता है। विवेक, अंजलि, मोक्ष, संजना सभी मोक्ष के पास आते हैं। मोक्ष अपने दिल के दर्द को आवाज में पिरोकर गुनगुनाने लगता है। क्यों बिन बताए ये आंसू हैं आए चेहरे पर, फिर भी देखो मेरे हंसी है पूछनी है। मोक्ष की आंखों में इस वक्त बेपनाह दर्द नजर आ रहा था और सभी लोग मोक्ष को ही देख रहे थे। मोक्ष की आंखें कुछ तो नशे की वजह से लाल हो गई थी और कुछ उसके दिल के दर्द जो उसकी आंखों में आंसू बनकर ठहर गए थे इसलिए लाल हो गई थी। मोक्ष एक तक मन्नत को ही देख रहा था और मोक्ष का इस तरह से मन्नत को देखना मन्नत को बहुत ही ज़्यादा ऑकवर्ड फील कर रहा था। कितनी बातें कहाँ कहाँ गुजारी है रातें तेरे बारे में मुझको खबर ये मिली है। मोक्ष की आंखों में और उसके गाने में मोक्ष का दर्द साफ दिखाई दे रहा था। मोक्ष मन्नत की तरफ देखकर गाना गा रहा था और आसपास के सभी लोग इस बात को अच्छे से नोटिस कर रहे थे। सुना है मैंने बेवफा तू बहुत ही खुश है, किसी गैर के मकाम में बहुत ही खुश है, किसी गैर के मकाम में सुना है मैंने बेवफा तू मुझे देता है, बद दुआएं दुआ मुझे मुझे देता है, बद दुआएं तू दुआ मुझे कैसे किया। मोक्ष एक चेयर पर बैठकर गिटार बजाते हुए गा रहा था तो मोक्ष उसे चेयर से खड़ा होता है और मन्नत की तरफ आने लगता है। मोक्ष को अपनी तरफ आता हुआ देखकर मन्नत भी डर जाती है और मन्नत अपनी नज़रें चारों तरफ घूमने लगती है। ये मुझे भी बता कैसे बना तू यूं बेवफा, कुछ तो जवाब दे, तू भी मुझे कब तक ढूंढूं मैं, यूं ही तुझे किस दर जाके। मोक्ष मन्नत की साइड से निकाल कर मन्नत की तरफ पीट करके खड़ा हो जाता है और अपनी दर्द भरी आवाज में आगे गाना गाता है। मोक्ष की हालत देखकर अब मन्नत को भी अपने दिल में दर्द महसूस होने लगता है। मन्नत भी मोक्ष के लिए दुखी फील कर रही थी। मोक्ष की आंखों में और उसकी आवाज में उसके दिल का दर्द साफ नजर आ रहा था और मन्नत मोक्ष की ऐसी हालत की जिम्मेदार खुद को ही ठहरा रही थी।
मन्नत से भी मोक्ष की ऐसी हालत देखी नहीं जा रही थी। किस खुदा से कैसे मैं मांगू बता दे तुझे। सुना है मैंने बेवफा तू मेरी बर्बादियों का जश्न मनाता है। मोक्ष और मन्नत दोनों को ही कॉलेज में एक साथ बताएं। कुछ खूबसूरत यादें याद आने लगते हैं। मेरी बर्बादियों का जश्न मनाता है। सुना है मैंने बेवफा तू मेरी तस्वीर अकेले में जलता है। मेरी तस्वीर अकेले में जलता है लगता है। और अब मोक्ष अपने कदम पीछे करते हुए मन्नत से टकरा जाता है। मन्नत और मोक्ष दोनों ही पीछे की तरफ मुड़ते हैं तो मन्नत की नज़र मोक्ष के जख्मी हाथ पर जाती है जिससे अभी बहुत खून बह रहा था। मन्नत परेशान होकर मोक्ष के हाथ को पकड़ लेती है तो मोक्ष अपना हाथ झटक से मन्नत से छुड़ा लेता है। मुझ में ही कुछ कमी है जो इश्क किया, मुझे मिल ना सका, मेरी ही आंखों में है कुछ नामी, जो इश्क तेरा मुझे दिख ना सका, मुझे क्या पता था। मोक्ष बड़े ही ध्यान से मन्नत का ही चेहरा देख रहा था। मोक्ष की ऐसी हालत देखकर मन्नत की भी आंखों में आंसू आ जाते हैं। मन्नत की आंखों में आंसू देखकर मोक्ष के चेहरे पर एक दर्द भरी मुस्कान आ जाती है। और अब मोक्ष से खुद पर कंट्रोल नहीं होता और मोक्ष मन्नत की कमर में हाथ डालकर उसे अपने करीब कर लेता है। तू ही है बेवफा चेहरा यूं तेरा मुझे दिखे ना सका, सोचता रहता हूँ क्या थी खाता तू मिल गया जो मुझे तू मिल गया। सुना है मोक्ष का एक हाथ मन्नत की कमर पर था और जिस हाथ से मोक्ष के खून बह रहा था, मोक्ष उसी हाथ को मन्नत की गाल पर रख देता है जिससे मोक्ष का खून मन्नत के गाल पर भी लग जाता है। मन्नत भी एक पल के लिए सब कुछ भूलकर सिर्फ मोक्ष के ही दर्द में खो जाती है। मोक्ष अपना सर मन्नत के सर से जोड़ लेता है और इस वक्त दोनों बहुत ही ज़्यादा एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। मैंने बेवफा तू मेरे मरने का इंतज़ार कर रहा है, मेरे मरने का इंतज़ार कर रहा है। सुना है मैंने बेवफा तू मेरे हिसाब से उसको प्यार हो रहा है, मेरे हिसाब से उसको प्यार हो रहा है। मोक्ष और मन्नत इस वक्त एक दूसरे के बहुत करीब थे और सभी लोग मोक्ष और मन्नत को ही देख रहे थे और तभी वहां पर प्रेम आ जाता है और प्रेम जब मन्नत को मोक्ष के इतने करीब देखा है तो प्रेम के जैसे पूरे शरीर में आग लग जाती है। प्रेम की आंखें लाल हो जाते हैं। प्रेम का चेहरा गुस्से से काला पड़ जाता है। च 213 प्रेम का गुस्सा। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। मेरे मरने का इंतजार कर रहा है, सुना है मैंने बेवफा तू मेरे हिसाब से उसको प्यार हो रहा है, मेरे हिसाब से उसको प्यार हो रहा है। मोक्ष और मन्नत इस वक्त एक दूसरे के बहुत करीब थे और सभी लोग मोक्ष और मन्नत को ही देख रहे थे और तभी वहां पर प्रेम आ जाता है और प्रेम जब मन्नत को मोक्ष के इतने करीब देखा है तो प्रेम के जैसे पूरे शरीर में आग लग जाती है।
प्रेम की आंखें लाल हो जाते हैं। प्रेम का चेहरा गुस्से से काला पड़ जाता है। अब आगे सभी लोग मोक्ष और मन्नत को हैरान भरी नजरों से देख रहे थे। मन्नत को देखते हुए एक औरत दूसरी औरत से कहती है, ये तो मिस्टर सिंघानिया की वाइफ है ना, कितनी घटिया औरत है, सबके सामने किसी गैर मर्द के साथ ऐसे चिपकी हुई खड़ी है। इन जैसी औरतों ने ही समाज को बदनाम कर रखा है, इन जैसी औरतों को चुल्लू भर पानी में डूबकर मर जाना चाहिए। दूसरे रात, हाँ तुम सही कह रही हो, इन जैसी औरतों को तो बीच चौराहे पर खड़ा करके गोली मार देनी चाहिए। मिस्टर सिंघानिया बिजनेस वार्ड में नंबर वन की पोजीशन पर आते हैं, लेकिन लगता है उनकी बीवी गिरी हुई औरतों में नंबर वन पर आती है। एक आदमी मन्नत की खूबसूरत कमर को देखते हुए गहरा है, मुझे नहीं पता था मिस्टर सिंघानिया की बीवी को दूसरे मर्दों में इतनी दिलचस्पी है, वरना यार हम भी ट्राई मार लेते। हम में कौन सा कमी थी, पैसे तो हमारे पास भी बहुत है। दूसरा आदमी, हाँ यार सच कहूँ तो इतनी खूबसूरत औरत मैं आज तक नहीं देखी, अगर मेरी बीवी ऐसी होती ना तो कसम से बिस्तर से नहीं उठने देता, उस हर रात बिस्तर पर अपने नीचे दबाए रखता। मुझे तो लगता है प्रेम सिंघानिया शायद अपनी बीवी को बिस्तर पर खुश नहीं कर पाता, इसीलिए तो उसकी बीवी दूसरे मर्द की बाहों में खींची चली गई। सभी लोग मन्नत और मोक्ष को देखकर गंदी गंदी बातें कर रहे थे और तभी प्रेम अपने फ़ोन में देखते हुए अंदर आता है। थोड़ी देर फ़ोन में देखने के बाद प्रेम अपने फ़ोन को अपनी पॉकेट में रख देता है और मन्नत को देखने के लिए अपनी नज़रें इधर उधर घूमने लगता है और तभी प्रेम की नज़र मन्नत पर जाती है। मन्नत तो बिल्कुल सीधी खड़ी थी, लेकिन मन्नत की कमर और उसके गाल पर मोक्ष के हाथ थे और मन्नत का सर और मोक्ष का सर आपस में जुड़ा हुआ था। दोनों ही इस वक्त बहुत ही ज़्यादा करीब थे। इस तरह मन्नत को किसी और की बाहों में देखकर तो जैसे प्रेम का खून जल जाता है, उसका पूरा शरीर किसी ज्वालामुखी की भट्टी की तरह तपने लगता है। प्रेम की नीली आंखें गुस्से से लाल हो जाती है। प्रेम के हाथों की मुट्ठी बन जाती है। प्रेम अपने जबड़े को गुस्से में कस लेता है। प्रेम का पूरा चेहरा गुस्से से काला पड़ गया था और प्रेम इस वक्त किसी नरक के देवता की तरह लग रहा था। प्रेम गुस्से से उन दोनों के पास जाता है और मन्नत की बाजू को पकड़कर एक ही झटके से मन्नत को मोक्ष से अलग कर देता है। प्रेम के इस तरह खींचने से मन्नत जैसे किसी वशीकरण से बाहर आती है और अब मन्नत को भी एहसास होता है कि अभी अभी मन्नत ने सबके सामने किया। मन्नत नज़र उठाकर चारों तरफ देखती है तो सभी लोग मन्नत को घिन भरी नज़रों से देख रहे थे और अब मन्नत शर्म से प्रेम की तरफ देखती है तो प्रेम गुस्से में इस वक्त मोक्ष को ही को रहा था और प्रेम को इतने गुस्से में देखकर मन्नत की रीढ़ की हड्डी तक कांप जाती है। मोक्ष को भी अपनी गलती का एहसास होता है और मोक्ष प्रेम से कुछ कहने ही वाला होता है कि उससे पहले ही प्रेम एक जोरदार मुक्का मोक्ष को मार देता है, जिससे मोक्ष जमीन पर गिर जाता है। मन्नत डर से अपने दोनों हाथों को अपने मुंह पर रख लेती है और आंखें बड़ी बड़ी करके मोक्ष को देखने लगती है। प्रेम मोक्ष को मरने के लिए आगे बढ़ता है कि तभी प्रेम के सामने विवेक और ऋषभ आ जाते हैं।
ऋषभ और विवेक भी प्रेम को समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन प्रेम ऋषभ और विवेक दोनों को ही धक्का दे देता है और मोक्ष के पास जाते हुए मोक्ष का कॉलर पकड़कर मोक्ष को उठता है और उसे दोबारा से एक टेबल के ऊपर पटक देता है। और इस बार मोक्ष की कमर में बहुत गहरी चोट लगती है जिससे मोक्ष के मुंह से खून आ जाता है। संजना मोक्ष के पास जाने लगती है तो अंजलि संजना का हाथ पकड़कर उसे रोक देती है और अब विवेक और ऋषभ दोबारा से प्रेम के पास जाकर प्रेम को रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन प्रेम फिर से ऋषभ और विवेक को धक्का दे देता है, लेकिन ऋषभ दोबारा से प्रेम के सामने आते हुए प्रेम के चेहरे पर एक घुसा मार देता है, लेकिन प्रेम को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। प्रेम अपनी जलती निगाहों से ऋषभ की तरफ देखा है और एक जोरदार मुक्का ऋषभ के चेहरे पर मरता है जिससे ऋषभ दूर जाकर गिरता है। अपने दोस्त को मार खाते हुए देखकर अब मोक्ष को भी गुस्सा आ जाता है और मोक्ष प्रेम से लड़ने के लिए प्रेम के सामने आ जाता है। अब पार्टी हॉल एक लड़ाई के अखाड़े में बदल गया था, जहां एक तरफ प्रेम था और दूसरी तरफ मोक्ष, विवेक और ऋषभ, और अब तीनों एक साथ मिलकर प्रेम पर अटैक करते हैं, लेकिन प्रेम तीनों पर ही भारी पड़ता है। थोड़ी ही देर में पार्टी हॉल बिल्कुल तहस नहस हो गया था और चारों तरफ सामान टूटे फूटे पड़े हुए थे। लोग बड़े ही दिलचस्पी से लड़ाई को देख रहे थे। विवेक सिर्फ ऋषभ और मोक्ष को दिखा रहा था कि वह उनके साथ खड़ा है और प्रेम से लड़ रहा है, लेकिन विवेक प्रेम से बच रहा था। ऋषभ और मोक्ष ही प्रेम से लड़ रहे थे। प्रेम मोक्ष के पेट में एक लात मारता है जिससे मोक्ष बहुत दूर जाकर गिरता है और फिर प्रेम ऋषभ की गर्दन को पकड़कर उसे हवा में उठाते हुए एक टेबल के ऊपर जोर से पटक देता है जिससे ऋषभ की रीढ़ की हड्डी में चोट आती है और ऋषभ वहीं पर बेहोश हो जाता है। और तभी मोक्ष प्रेम की पीठ पर एक लात मार देता है जिससे प्रेम दो कदम आगे हो जाता है। प्रेम पीछे पलटकर फिर से मोक्ष के पेट में एक लात मारता है और मोक्ष के कोलार को पकड़कर उसके चेहरे पर मुके बरसने लगता है। मोक्ष का पूरा चेहरा खून से भर गया था। मोक्ष की सफ़ेद शर्ट खून से लाल हो चुकी थी और मोक्ष दोनों ही इस वक्त आधमारे हो चुके थे। दोनों की बस सांसें चल रही थी लेकिन जिस्म में जान नहीं बची थी। और अब संजना से बर्दाश्त नहीं होता। संजना अंजलि से अपना हाथ छोड़ती है और मन्नत के पास जाती है। मन्नत जो लड़ाई झगड़े को देखकर डर से दीवार से लगकर बैठ गई थी, जैसे किसी सदमे में चली गई थी।
संजना मन्नत के पास जाकर मन्नत का हाथ पकड़कर उसे खड़ा करती है और एक जोरदार थप्पड़ मन्नत के गाल पर मार देती है। संजना मन्नत पर गुस्से में चिल्लाते हुए कहती है, मन्नत तुम इतनी गिरी हुई हो, मैंने कभी नहीं सोचा था। मोक्ष तुमसे कितना प्यार करता था, तुम्हारी एक आवाज़ पर अपनी जान देने के लिए तैयार था और आज तुम्हारी वजह से मोक्ष की ऐसी हालत हो गई है। तुम्हारा पति उसे कितनी बुरी तरह से मार रहा है और तुम यहाँ पर बैठे बैठे बस तमाशा देख रही हो। संजना मन्नत की बाजू को पकड़कर झंझरते हुए कहती है, देखो उधर ऋषभ की क्या हालत हो गई है। ऋषभ बेहोश हो गया है तुम्हारे पति की मार खाकर। संजना अपनी आंखों में आंसू लाकर मन्नत की दोनों बाजुओं को पकड़कर झंझरते हुए अपनी तरफ करती है और दर्द भरी आवाज में रहती है, मन्नत तुमने मोक्ष से कभी प्यार नहीं किया, लेकिन मैं मोक्ष से बहुत प्यार करती हूँ। उसकी खुशी के लिए मैंने आज तक कभी उसे नहीं बताया कि मैं उससे प्यार करती हूँ, लेकिन मन्नत मैं तुम्हारे आगे भीख मांगती हूँ, बख्श दो मेरे मोक्ष को, रोक लो अपने पति को, वरना तुम्हारा पति मेरे मोक्ष को जान से मार देगा। प्लीज मन्नत रोक लो अपने पति को, तुम्हारे पति को तुम्हारे अलावा और कोई नहीं रोक सकता। मन्नत की आंखों से भी आंसू बहाल रहे थे। मन्नत के दिल में भी बेतहाशा दर्द हो रहा था। मन्नत अपनी आंसुओं से भरी आंखों से प्रेम की तरफ देखती है। मोक्ष जमीन पर बेसुध पड़ा हुआ था और प्रेम मोक्ष के सीने पर अपना घुटना रखकर उसके चेहरे पर अभी मुँह के बरसा रहा था। मन्नत अपने चेहरे के आंसुओं को साफ करके जल्दी से प्रेम के पास जाते हैं और प्रेम के कंधे पर हाथ रखती है, लेकिन प्रेम मन्नत का हाथ झलक देता है और वापस से मोक्ष को मरने लगता है। मन्नत इस बार प्रेम के हाथ को पकड़ के प्रेम को पीछे खींचने लगते हैं तो प्रेम गुस्से में मन्नत को पीछे झटका हुए खड़ा होता है। प्रेम मन्नत को मरने के लिए भी अपना हाथ उठाता है तो मन्नत जल्दी से डर कर अपने चेहरे के पास अपने दोनों हाथों को क्रॉस करते हुए अपने चेहरे को एक साइड कर लेती है। प्रेम का हाथ हवा में ही रुक जाता है और प्रेम गुस्से से मन्नत को देखने लगता है। कुछ देर तक जब मन्नत को कुछ भी एहसास नहीं होता तो मन्नत अपने हाथों को नीचे करके प्रेम को देखने लगती है। प्रेम अभी अपनी गुस्से से भारी जलती हुई निगाहों से मन्नत को देख रहा था। प्रेम को इतना गुस्से में देखकर मन्नत का पूरा शरीर दर्द से कांप जाता है। प्रेम के चेहरे और कपड़ों पर भी खून लगा हुआ था। प्रेम के हाथ खून से सने हुए थे और प्रेम इस वक्त बहुत ही ज्यादा भयानक लग रहा था। प्रेम के मोक्ष से अलग होने के बाद संजना जल्दी से मोक्ष के पास आती है और मोक्ष के सर को अपनी गोद में रख लेती है।
मोक्ष भी अब तक बेहोश हो गया था। संजना मोक्ष को उठाने की कोशिश करते हुए उसे हिला रही थी। विवेक भी मोक्ष के पास आ जाता है और अंजलि ऋषभ के पास चली जाती है। प्रेम गुस्से में मन्नत का हाथ पकड़ता है और मन्नत को घसीटते हुए अपने साथ ले जाने लगता है। मन्नत एक बार पीछे पलटकर अपने दोस्तों को देखते हैं और अपने दोस्तों की ऐसी हालत देखकर मन्नत का दिल दर्द से भर जाता है। प्रेम मन्नत को घसीटते हुए अपने साथ गाड़ी के पास लेकर आता है और गाड़ी के पिछले दरवाजे को खोलकर मन्नत को गाड़ी के पिछली सीट पर धक्का दे देता है। मन्नत मुंह के बल गाड़ी की पिछली सीट पर गिर जाती है और प्रेम खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ जाता है। प्रेम गाड़ी को तेज रफ्तार से वहां से लेकर जाता है। दूसरी तरफ विवेक, अंजलि और संजना ऋषभ और मोक्ष को जल्दी से उठते हैं और गाड़ी में डालकर हॉस्पिटल के लिए निकल जाते हैं। दूसरी तरफ स्नेहा को भी मोक्ष की ऐसी हालत की खबर हो गई थी और स्नेहा को ये भी पता चल गया था कि मोक्ष की ऐसी हालत करने वाला कोई और नहीं बल्कि प्रेम सिंघानिया था। और प्रेम सिंघानिया का जिक्र होते ही स्नेहा डर से कांप जाती है, लेकिन फिर भी मोक्ष को ध्यान करते हुए स्नेहा अपने डर पर काबू पाने की कोशिश करती है और जल्दी से होटल से निकालकर अस्पताल के लिए चली जाती है। संजना, विवेक और अंजलि मोक्ष और ऋषभ को लेकर हॉस्पिटल आ चुके थे। डॉक्टर ऋषभ और मोक्ष का ट्रीटमेंट कर रहे थे, लेकिन प्रेम ने जितनी बुरी तरीके से उन्हें मारा था, उनकी ऐसी हालत देखकर डॉक्टर भी हैरान थे। च 214 क्या प्रेम ने ले ली मन्नत की जान? अभी तक आप लोगों ने पढ़ा। प्रेम सिंघानिया का जिक्र होते ही स्नेहा डर से कांप जाती है, लेकिन फिर भी मोक्ष को ध्यान करते हुए स्नेहा अपने डर पर काबू पाने की कोशिश करती है और जल्दी से होटल से निकालकर अस्पताल के लिए चली जाती है। संजना, विवेक और अंजलि मोक्ष और ऋषभ को लेकर हॉस्पिटल आ चुके थे। डॉक्टर ऋषभ और मोक्ष का ट्रीटमेंट कर रहे थे, लेकिन प्रेम ने जितनी बुरी तरीके से उन्हें मारा था, उनकी ऐसी हालत देखकर डॉक्टर भी हैरान थे। अब आगे ऋषभ और मोक्ष को अस्पताल में भर्ती कर दिया गया था। दोनों की ही कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब थी। डॉक्टर ऋषभ और मोक्ष दोनों का ही ट्रीटमेंट कर रहे थे। विवेक और संजना हॉस्पिटल में ही थे, लेकिन संजना ने अंजलि का अस्पताल आने से मना कर दिया था। अंजलि की नई नई शादी हुई थी, इसीलिए संजना अंजलि को परेशान नहीं करना चाहती थी और इसीलिए संजना ने अंजलि को अस्पताल आने से मना कर दिया था। सबसे ज़्यादा कंडीशन ऋषभ की खराब थी क्योंकि ऋषभ की रीढ़ की हड्डी में चोट आई थी, इसीलिए संजना और विवेक दोनों ही ऋषभ के लिए ज़्यादा परेशान थे। दूसरी तरफ मन्नत विला प्रेम की कर मन्नत मिला के सामने आकर रुकती है। मन्नत अब बहुत ज़्यादा डर चुकी थी और मन्नत को प्रेम से बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। रास्ते में मन्नत ने प्रेम से बात करने की कोशिश की थी, लेकिन प्रेम ने सिर्फ अपना हाथ दिखाकर मन्नत को शांत रहने का इशारा कर दिया था और मन्नत की इतनी हिम्मत नहीं हुई कि प्रेम के खिलाफ जाकर प्रेम से कुछ भी कह सकती, क्योंकि प्रेम बहुत ही ज़्यादा गुस्से में था। प्रेम गुस्से में गाड़ी से बाहर निकलता है और गाड़ी के दरवाजे को बहुत ही जोर से गुस्से में बंद करता है, जिससे मन्नत भी उचक जाती है। मन्नत दरवाज़ा खोलकर बाहर आई। उससे पहले ही प्रेम मन्नत के साइड का दरवाज़ा खोलता है और मन्नत का हाथ पकड़कर लगभग उसे खींचते हुए अंदर ले जाने लगता है।
और मन्नत भी प्रेम के साथ खींची चली जाती है। प्रेम मन्नत को लेकर अंदर की तरफ जा रहा था कि तभी नैना अंश को लेकर बाहर आती है क्योंकि बहुत ज़्यादा रो रहा था। नैना ने अंश को अपनी गोद में ले रखा था और अंश ने नैना के कंधे पर अपना सिर रख रखा था और अंश नैना से चिपका हुआ था। और अंश जैसे ही प्रेम को देखा है तो नैना की गोद से उतर कर प्रेम की तरफ भागता है और भागकर अपने पापा के पैरों से चिपक जाता है। नैना भी प्रेम के पास आ जाती है, लेकिन जब नैना प्रेम और मन्नत को साथ में देखती है तो उन दोनों की कंडीशन से ही पता चल जाता है कि दोनों के बीच में कुछ तो प्रॉब्लम है। प्रेम मन्नत का हाथ छोड़ देता है और अंश को अपनी गोद में उठा लेता है। प्रेम अंश के सर को सहलाते हुए बड़ी ही सर्द आवाज में कहता है, कमरे में जाओ। मन्नत अपना सर झुका ही कमरे की तरफ बढ़ जाती है। नैना मन्नत के जाने के बाद प्रेम से कहती है, भाई क्या सब कुछ ठीक है? कोई प्रॉब्लम है क्या? पार्टी में कुछ हुआ था क्या? प्रेम नैना की बात को इग्नोर करके अंश से कहता है, क्या हो बच्चा, आप अभी तक सोए नहीं? अंश अपनी तोतली आवाज में प्रेम के कंधे पर सर रखकर प्रेम से चिपकती हुए कहता है, पापा मुझे नींद नहीं आई, मुझे आपके साथ सोना है, आप रोज मुझे छोड़कर चले जाते हो, आई मिस योर पापा। अंश की बात सुनकर प्रेम कुछ नहीं कहता, बस अंश की पीठ को थप थप आते हुए पूरे हॉल में घूमने लगता है। नैना भी प्रेम के पास ही थी क्योंकि प्रेम की सिचुएशन देखकर लग रहा था कि आज भी अंश को नैना के पास ही सोना होगा, वरना प्रेम अंश को कमरे में ले जाता। थोड़ी ही देर में अंश सो जाता है। प्रेम अंश को नैना के पास लेकर आता है और अंश को नैना की गोद में दे देता है। प्रेम बिना किसी भाव के नैना से कहता है, ज़्यादा मत सोचो, सब ठीक है, कुछ खराब नहीं हुआ, मैं कुछ भी खराब होने नहीं दूंगा, तुम बस अंश को आज रात और अपने पास सुला लो। नैना भी अपनी गर्दन हाँ में हिला देती है और अंश को लेकर कमरे में चली जाती है। कमरे में विजय के ऊपर वंश आराम से सो रहा था। नैना भी अंश को विजय के पास ही सुला देती है और खुद भी बिस्तर पर आकर लेट जाती है। और प्रेम गुस्से से अपने कमरे में चला जाता है। और उधर कमरे में मन्नत भी बहुत ज़्यादा परेशान थी। मन्नत को बिल्कुल भी चैन नहीं मिल रहा था, मतलब बहुत ही ज़्यादा बेचैन थी और इसीलिए पूरे कमरे में घूम रही थी। मन्नत के माथे पर पसीना आ रहा था। मन्नत बहुत ही ज़्यादा डरी हुई थी। मन्नत परेशान होकर बेड पर बैठ जाती है कि तभी ही तेज आवाज़ के साथ दरवाज़ा खोलता है और प्रेम गुस्से में अंदर आता है।
अंदर आने के बाद प्रेम बहुत ही जोर से दरवाजे को बंद कर देता है और मन्नत के पास जाकर मन्नत का हाथ पकड़कर खींचते हुए उसे वॉशरूम में ले आता है। प्रेम मन्नत को शावर के नीचे खड़ा कर देता है और शॉवर ऑन कर देता है। ठंडा पानी मन्नत के जब ऊपर गिरता है तो मन्नत और भी ज़्यादा कांपने लगती है और प्रेम मन्नत के कपड़े उतारने लगता है। थोड़ी ही देर में प्रेम मन्नत के सारे कपड़े उतार देता है और इस वक्त मन्नत प्रेम के सामने बिना कपड़ों में खड़ी थी। मन्नत ने इस वक्त सिर्फ टू पीस इनरवियर पहना हुआ था और मन्नत को बहुत ज़्यादा शर्म आ रही थी, लेकिन फिर भी मन्नत सर झुकाकर सीधे खड़ी थी और प्रेम अपने हाथों से मन्नत को साफ कर रहा था, ऐसे जैसे मन्नत बहुत ही ज़्यादा गंदी हो गई थी और मन्नत को बहुत ही बुरा फील हो रहा था। मन्नत की आंख से आंसू बह रहे थे। प्रेम भी पूरा भीग चुका था। लगभग एक घंटे तक मन्नत को अच्छे से साफ करने के बाद प्रेम मन्नत को ऐसे ही बाथरूम में छोड़कर कमरे से बाहर आ जाता है। मन्नत का शरीर लाल पड़ चुका था। मन्नत को अपनी बॉडी में दर्द हो रहा था। मन्नत बाथरूम पहनकर कमरे से बाहर आती है। प्रेम बालकनी में खड़ा था। प्रेम ने सिर्फ पेंट पहन रखी थी और प्रेम की अपर बॉडी पर कुछ भी नहीं था। मन्नत प्रेम को देखती है और गहरी सांस छोड़ते हुए क्लोजेस्ट रूम में चले जाती है। मन्नत एक सिल्क ब्लैक कलर की नाइटी पहनकर बाहर आती है जो कि सिर्फ मन्नत के थई तक ही थी। प्रेम अभी भी बालकनी में खड़ा था और स्मोक कर रहा था। मन्नत डरते हुए प्रेम के पास जाती है और प्रेम के पीछे जाकर खड़ी हो जाती है। मन्नत अपना हाथ प्रेम की तरफ बढ़ती है लेकिन प्रेम को छू नहीं पाती। अचानक से ही प्रेम मन्नत को खुद से बहुत दूर नजर आ रहा था। एक न दिखने वाली दीवार जैसे बीच में आ गई थी, जिसे मन्नत तोड़ नहीं पा रही थी और मन्नत चाह कर भी आगे नहीं बढ़ पा रही थी। मन्नत वापस से पीछे जाने लगती है कि तभी प्रेम मन्नत का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींच लेता है और मन्नत की गर्दन को पकड़कर उसे दीवार से लगा देता है। प्रेम की आंखें गुस्से से इस वक्त बिल्कुल ब्लड शॉट जैसी रेत थी और प्रेम का चेहरा गुस्से में तमतमा रहा था। क्यों, क्यों किया ऐसा, क्या बदला ले रही हो मुझे? मन्नत बड़ी मुश्किल से सांस लेने की कोशिश करते हुए कहती है, आप मुझे गलत समझ रहे हैं, अपने जैसा देखा वैसा नहीं था मैं मैं प्रेम गुस्से से मन्नत के चेहरे के बेहद करीब आता है और अब प्रेम की सांस मन्नत के चेहरे पर पड़ रही थी। प्रेम बहुत ही गुस्से से मन्नत से कहता है, गलती कर दी मन्नत तुमने, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। प्रेम के मुंह से अपना नाम सुनकर मन्नत के सीने में दर्द हो रहा था। मन्नत की आंखों से आंसू बह जाते हैं। प्रेम मन्नत की गर्दन पर और ज्यादा दबाव बनाते हुए कहता है, भूल जाओ कि मैं तुम्हें किसी और का होने दूंगा। तुम मेरी हो मन्नत और मेरी ही रहोगी। तुमसे मोहब्बत मैंने तुम्हें खोने के लिए नहीं की थी, और आज जो तुमने किसी और के करीब जाने की गलती करी है उसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी। तुमसे प्यार करता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारी हर गलती को बर्दाश्त कर लूँगा। मन्नत का दम घुट रहा था। मन्नत को सांस नहीं आ रही थी और अब मन्नत की आंखें भारी होने लगी थी, लेकिन प्रेम को तो जैसे कुछ नजर ही नहीं आ रहा था। मन्नत की आंखें धीरे धीरे ऊपर की तरफ हो रही थी और देखते ही देखते मन्नत के हाथ नीचे गिर जाते हैं और मन्नत की आंखें बंद हो जाती हैं। च टू हंड्रेड फिफ्टीन मन्नत की बदनामी। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। तुमसे प्यार करता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारी हर गलती को बर्दाश्त कर लूँगा। मन्नत का दम घुट रहा था। मन्नत को सांस नहीं आ रही थी और अब मन्नत की आंखें भारी होने लगी थी, लेकिन प्रेम को तो जैसे कुछ नजर ही नहीं आ रहा था। मन्नत की आंखें धीरे धीरे ऊपर की तरफ हो रही थी और देखते ही देखते मन्नत के हाथ नीचे गिर जाते हैं और मन्नत की आंखें बंद हो जाती हैं। अब आगे, और तभी प्रेम मन्नत का गला छोड़ देता है और मन्नत नीचे जमीन पर गिर जाती है और तभी गहरी सांस लेते हुए जोर जोर से खांसने करने लगती है। और प्रेम मन्नत को ऐसे ही छोड़कर वहां से जाने लगता है तो मन्नत जल्दी से प्रेम का हाथ पकड़ लेती है। मन्नत कुछ कहने वाली होती है, लेकिन उससे पहले ही प्रेम मन्नत का हाथ झटक देता है और वहां से चला जाता है। और मन्नत अपनी पथराए आंखों से प्रेम को जाते हुए देखती रह जाती है। मन्नत की आंखों से बेहिसाब आंसू बह रहे थे। मन्नत प्रेम को देखते हुए अपने मन में कहती है, काश कि आप मेरी आंखों में देख पाए तो आपको आपके सिवा कोई और नजर कभी नहीं आता। मन्नत हमेशा से सिर्फ आपकी ही थी। आपने सोच भी कैसे लिया कि मन्नत के दिल में आपके अलावा किसी और के लिए कोई जज्बात आ भी सकते हैं। जिस दिन मन्नत ने आपको भुला दिया वो मन्नत की जिंदगी का आखिरी दिन होगा, और जिस दिन आपने मन्नत से मुंह फेर लिया वो दिन भी मन्नत की जिंदगी का आखिरी दिन होगा। काफ़ी देर तक मन्नत बालकनी में ही बैठी रहती है और रोती रहती है। आधी रात के बाद मन्नत बालकनी से कमरे में आती है और बेड के सहारे नीचे जमीन पर बैठ जाती है। मन्नत का सर बेड से टिका हुआ था और मन्नत की आंखों से आंसू कभी भी बह रहे थे। पूरी रात ऐसे ही गुजर जाती है और प्रेम फिर वापस कमरे में नहीं आता। सुबह के चार बजे मन्नत भी रोते रोते सो जाती है। अगली सुबह सुबह के दस बजे मन्नत की आंख खुलती है और मन्नत जब घड़ी की तरफ देखती है तो मन्नत समय देखकर हैरान हो जाती है।
मन्नत खड़ी होकर वॉशरूम में जाती है। थोड़ी देर बाद मन्नत हाल में आती है तो नैना सोफे पर बैठकर इस वक्त न्यूज़ चैनल देख रही थी। मन्नत भी न्यूज़ की तरफ देखती है और न्यूज़ देखकर मन्नत की आंखों में फिर से आंसू आ जाते हैं। स्क्रीन के एक तरफ मन्नत की और मोक्ष की पार्टी वाली फोटो दिखाई जा रही थी जिसमें मन्नत और मोक्ष एक दूसरे के करीब खड़े थे और स्क्रीन पर एक टैगलाइन आ रही थी, अमीर लोगों के खिलौने सच। और न्यूज़ एंकर मन्नत के बारे में कहता है, रिश्तों की मर्यादा को कैसे मिट्टी में मिलाया जाता है। अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप मिसेस शेखावत की यह तस्वीर देख सकते हैं। देख सकते हैं कि कैसे मिसेज शेखावत किसी गैर मर्द की बाहों में खड़ी है। और आइए हम आम जनता से जानते हैं कि उनकी इस बारे में क्या राय है। और तभी न्यूज़ चैनल पर आम लोगों के बीच में खड़े एंकर की तरफ वाली वीडियो को बड़ा करके पूरी स्क्रीन पर दिखाया जाता है, जहां पर दूसरा एंकर एक औरत से पूछता है, एशिया के नंबर वन बिजनेसमैन की वाइफ का इस तरह से किसी दूसरे मर्द की बाहों में खड़े होने के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? वो औरत गुस्से से कहती है, अरे इस औरत को तो पत्नी शब्द का मतलब भी नहीं पता, अपने पति के सामने ही किसी दूसरे मर्द की बाहों में खड़ी है। अरे इस जैसी औरत को तो बीच चौराहे पर खड़ा करके इसका मुंह काला कर देना चाहिए। उसे औरत की बात पर उसके साथ में खड़ी बाकी औरतें भी जोर से चिल्ला चिल्ला कर कहती है, हाँ हाँ, इस औरत का तो मुंह काला कर देना चाहिए और मुंह काला करके ही पूरे शहर में घूमना चाहिए। और फिर वह एंकर एक आदमी से पूछता है, आपका मिस्टर सिंघानिया की वाइफ के बारे में क्या कहना है जो उन्होंने किया, क्या वह सही था? तो वह आदमी अपने चेहरे पर गंदी सी हंसी लाकर कहता है, इन अमीर लोगों के बारे में क्या कहें, उनके लिए तो ये सारी बातें बहुत ही आम बात होती है। शादी करना और फिर दूसरी औरत या आदमी के साथ अफेयर करना और फिर अपने पति से एक मोटी रकम लेकर तलाक ले लेना कोई बड़ी बात थोड़ी ना है। और तभी दूसरा आदमी कहता है, हाँ बिल्कुल सही कहा तुमने, इन अमीर लोगों के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। अरे हमने तो ये भी सुना है कि इन लोगों का अफेयर तो उनके नौकरों से भी चलता है। और फिर तीसरा आदमी कहता है, प्रेम सिंघानिया की बीवी है बड़ी खूबसूरत, अगर उसके जिस्म में इतनी ही आग लगी है तो मेरे पास आ जाए, पूरी रात मजे दिलाऊंगा। और तभी नैना गुस्से में टीवी बंद कर देती है और टीवी रिमोट को फेंक कर मरती और सोफे से खड़ी होकर जाने लगती है। और तभी नैना की नज़र मन्नत पर पड़ती है है। नैना गुस्से से मन्नत के पास आती है और एक जोरदार थप्पड़ मन्नत के गाल पर मार देती है। मन्नत जिसका चेहरा एक तरफ झुक जाता है। मन्नत अपने गाल पर हाथ रखकर नैना की तरफ देखती है तो नैना गुस्से से मन्नत से कहती है, मुझे ज़िंदगी भर अफसोस रहेगा कि जब आप भाई की ज़िंदगी से चली गई थी तो मैं खुद आपको भाई की ज़िंदगी में वापस लेकर आई थी। मैंने आपको क्या सोचा था भाभी और आप क्या निकली। मैंने कभी नहीं सोचा था कि आप इतनी घटिया हरकत कर सकती हैं। मन्नत अपनी आंखों में आंसू लिए नैना को देखने लगती है तो नैना अपनी नज़रें मन्नत से फिर लेती है। नैना वहां से जाने लगती है तो मन्नत नैना का हाथ पकड़कर उसे रोकते हुए कहती है, नैना मेरी बात सुनो, जैसा तुम देख रही हो वैसा नहीं है। मैं नैना गुस्से से अपना हाथ मन्नत से छुड़ाते हुए कहती है, प्लीज़ भाभी मैं अभी आपसे कोई बात नहीं करना चाहती। अच्छा होगा कि आप मेरे सामने ना आए क्योंकि इस वक्त मुझे आपका चेहरा देखना तक बर्दाश्त नहीं। और इतना बोलकर नैना वहां से चली जाती है। मन्नत नैना के पीछे जाने को होती है कि तभी चंपाबाई मन्नत के सामने आ जाती है। मन्नत चंपाबाई को देखते हुए रोते हुए कहती है, माँ नैना को समझाए ना, वो मेरे बारे में गलत सोच रही है। माँ वो मेरे बारे में ऐसा कैसे सोच सकती है। और तभी फिर से मन्नत के गाल पर एक और थप्पड़ पड़ता है जिससे मन्नत का गाल साइड से कट जाता है और मन्नत के होठों से खून आ जाता है। मन्नत हैरानी से अपने गाल पर हाथ रखकर चंपाबाई की तरफ देखती है क्योंकि इस बार थप्पड़ चंपाबाई ने मारा था। खबरदार जो अपनी गंदी जुबान से मुझे माँ कहा, तुम्हारे जैसी घटिया लड़की मेरी बेटी कभी नहीं हो सकती। इतना बोलकर चंपा बाई भी वहां से चली जाती है और अब मन्नत से वहां रुका नहीं जाता और मन्नत वापस से रोते हुए भागकर कमरे में आ जाती है और मन्नत सीधा बिस्तर पर पेट के बल लेट जाती है और फूट फूट कर रोने लगती है। दूसरी तरफ हॉस्पिटल में, अस्पताल में भी मन्नत की ही न्यूज़ टीवी चैनल पर चल रही थी और ज़्यादातर सभी लोग न्यूज़ पर मन्नत को देखकर मन्नत के बारे में बहुत ही गलत गलत बातें कर रहे थे। लेकिन एक लड़का और एक लड़की हॉस्पिटल में ऐसे भी थे जो उस न्यूज़ को देखकर मुस्कुरा रहे थे। लड़की अपने चेहरे पर एक शातिर मुस्कान लाते हुए अपने मन में कहती है, वेल डन मन्नत, मुझे नहीं पता था कि मेरी एक धमकी पर ही तुम इस हद तक टूट जाओगी और मेरे इशारे पर नाचे लगोगी। ये तो बस शुरुआत है प्रेम सिंघानिया, अभी तो मैंने अपना बदला लेना शुरू किया है।
देखते जाओ आगे आगे क्या होता है। और तभी उसके बराबर में खड़ा लड़का उसे लड़की के कंधे पर हाथ रखकर कहता है, अब तो तुम खुश होना यही चाहती थी ना तुम कि प्रेम सिंघानिया और उसकी वाइफ के बीच में इतनी गलतफहमियां आ जाए कि प्रेम सिंघानिया खुद ही अपनी बीवी से नफरत करने लगे। आग तो हमने लगा दी है और अब इस आग को फैलने से कोई नहीं रोक सकता। लड़की अपने चेहरे पर एक दर्द भरी मुस्कान लाकर उसे लड़की की तरफ देखती है और फिर उसे लड़के के सीने से लग जाती है। लड़का भी लड़की को अपनी बाहों में भर लेता है। रात का वक्त, रात के ग्यारह बज चुके थे लेकिन प्रेम अभी तक नहीं आया था। अंश बिस्तर पर लेटा हुआ था और मन्नत अंश के बराबर में बिस्तर पर बैठी हुई थी और मन्नत का सिर बिस्तर के सिरहाने से टिका हुआ था। काफ़ी देर हो जाने के बाद प्रेम कमरे में आता है और बिना मन्नत की तरफ देख ही वॉशरूम में चला जाता है। थोड़ी देर बाद प्रेम चेंज करके आता है और बिस्तर पर आकर लेट जाता है। प्रेम मन्नत की तरफ से करवट ले लेता है और अपनी पीठ मन्नत की तरफ कर लेता है। प्रेम का इस तरह से मन्नत की तरफ से पीठ करके सोना मन्नत के दिल को दर्द से भर देता है और मन्नत की आंखों में फिर से आंसू आ जाते हैं। मन्नत को वो पल याद आते हैं जब प्रेम मन्नत से चिपक कर और मन्नत को अपनी बाहों में लेकर सोता था। मन्नत काफ़ी देर तक प्रेम को ऐसे ही देखती रहती है। प्रेम काफ़ी देर से बेचैन हो रहा था क्योंकि प्रेम को नींद नहीं आ रही थी और प्रेम परेशान होकर बिस्तर से खड़ा होता है और फिर ड्रॉअर में से एक दवाई की शीशी निकलता है और एक गोली उसमें से खाकर सो जाता है। प्रेम तो नींद की गोली लेकर आराम से सो गया था लेकिन मन्नत की आंखों में दूर दूर तक नींद नहीं थी और मन्नत की आंखों से बस आंसू बहे जा रहे थे। हो, फिक्रें हैं तेरी इतनी है कि भूल गई खुद को, तेरे लिए मैं जोगन बन के घूमूं दर दर को, आ जाना तू इससे पहले हो जाऊं बदनाम। अगली सुबह मन्नत अपने समय से पहले ही उठ जाती है और प्रेम का सारा सामान तैयार कर देती है और फिर किचन में जाकर प्रेम की पसंद का ब्रेकफास्ट बनती है और डाइनिंग टेबल पर लगा प्रेम के आने का इंतजार करने लगती है। और थोड़ी ही देर में प्रेम तैयार होकर नीचे आता है लेकिन बिना एक नज़र मन्नत को देखे घर से निकल जाता है। सांसों की माला पे सिमरू मैं तेरा नाम, अपने मन की जानू और तेरे मन की राम। सांसों की सांसों की माला पे सिमरू मैं तेरा नाम, सांसों की माला पे सिमरू मैं तेरा नाम। एक ही दिल है एक ही जान है, दोनों मैं तुझ पे वारूं। नैना दोपहर के समय हाल में बैठी हुई थी कि तभी मन्नत नैना के पास नैना से बात करने के लिए आती है, लेकिन जैसे ही नैना मन्नत को देखते हैं तो वहां से उठकर अपने कमरे में चले जाती हैं। सामने बैठे तू छूने से पहले मैं तेरी नज़र उतारूं, तेरे लिए कुछ बातें लिखी है तुझको सुनानी है। और मन्नत का दिन भी ऐसे ही गुजर जाता है। रात के समय मन्नत अंश को अपने सीने से लगाकर बिस्तर पर बैठी हुई थी और अंश अपनी मम्मी के सीने से उठकर आराम से सो रहा था।
देर रात प्रेम कमरे में आता है और फिर से बिना मन्नत की तरफ देखें वॉशरूम में चला जाता है। चेंज करने के बाद प्रेम ड्रॉ से नींद की दवाई निकलता है और नींद की गोली खाकर वापस से मन्नत की तरफ पीट करके सो जाता है। जिसमें तू राजा मैं रानी बनी थी वो कहानी बतानी है। अब तो आजा तू कब से है ये पड़ी मांग मेरी सुनसान। सांसों की माला पे सिमरू मैं तेरा नाम, सांसों की माला पे सिमरू मैं तेरा नाम। तीन दिन हो चुके थे। इन तीन दिनों में मन्नत से बात करना तो दूर, कोई मन्नत का चेहरा भी नहीं देखना चाह रहा था। सभी मन्नत को देखकर ऐसे बिहेव कर रहे थे जैसे मन्नत कितनी गंदी हो गई है और अगर किसी को गलती से भी हाथ लगा दिया तो दूसरा इंसान भी गंदा हो जाएगा। नैना और चंपा बाई के साथ घर के सभी सर्वेंट भी मन्नत को घिन नजरों से देखते थे।